नमस्कार मैं एड्वोकेट विकास जालो एक बार फिर से स्वागत करता हूँ आप सब का नई वीडियो में BCI का एक important update आया latest update आया जैसे आपको पता है कि अगर आपने इंडिया से अगर आपने LLB नहीं करिये किसी foreign university से LLB करिये और उसके बाद आप इंडिया में practice करना चाहरे हो as a advocate तो आपको एक qualify exam BCI के द्वारा जो contact कराया जाता है उसको pass करना पड़ता है जैसे अगर आपने इंडिया से करिये LLB तो आपको AIB clear करना पड़ता है तो गोर करने वाली बात ही है कि अपना AIB 18 का exam हुआ था 10 December को और उसकी अभी तक final revised answer की भी नहीं आई है और इसका final result आ चुका है तो आप expect कर सकते हो कि आपका वे result अभी आने वाला है कुछ time में तो result of 19th Bar Council of India Qualifying Examination for Indian National Holdings Foreign Law Degrees 18 December से लेकि 23 December के बीच का यह exam था इसका आप download करोगे तो यह आपके सामने एक PDF खुल के आएगी तो इसके देख लेते हैं क्या result होता है और यह 4 March को पब्लिश होया ठीक है कि total 40 students ने exam दिया था और इसके अंदर आप देखोगे कि इसके अंदर 15 बच्चे fail हो गए है अगर थोड़ा सा अंदाज लगाओगे 40% fail का ratio है इसके अंदर ठीक है तो यह भी कोई easy exam नहीं होता है इसमें आप देख पा रहे हो जिन जिन बच्चों के roll number है उनका नाम नहीं ह चुपा रिखे कि वह roll number है तो दिखा हूँ है कौन fail है कौन pass है total 40 students है ठीक है तो आप देख सकते हो इनका result आया हुआ है जो अगर किसी के आपको किसे relative ने दे रखा होगा तो आप उसके inform कर देना कि आपका result आ चुका है आप चेक कर सकते हो वेबसाइट पर जाके BCI की website पर इस एक्जाम में केवल 40 students बैठे थे और इस एक्जाम में लगवग आपके पौने 2 लाग के आसपास बच्चे बैठते हैं तो थोड़ा सा ratio ज्यादा है मैं मैं मान सकते हैं लेकिन देखते हैं क्या हो डिसाइड करें थोड़ा सा लेट चल रहा है BCI अभी तक तो final device answer की result तो झाल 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 झाल